कि जिस तरीके से हमने केरला स्टोरी में भी देखा कि काफ़ी एक स्टोरी थी, कई बार लोग क्रिटिसाइज़ भी करते हैं, कुछ Political Agenda भी फिल्म को कई बार बोल दिया जाता है, तो इसको, इसको किस तरीके से आप देखते हैं? क्योंकि एक बार इतनी बड़ी मूवी आपने करी और फिर उसमें काफ़ी सारी चीज़ें सोशल मीडिया पर होती हैं, कई बार ट्रोल भी होते हैं, पॉजिटिव इम्पैक्ट होता है, कई बार नेगेटिव इम्पैक्ट होता है, तो इस मूवी को आप कैसे देखते हैं?
नंबर वन, केरला स्टोरी को लेके uh, लोगों के मन में एक गलत धारणाएँ थी, रदर गलत धारणाएँ डाल दिया गया था, लेकिन uh, जैसे जैसे लोग फिल्म देखने लगे वो गलत धारणाएँ खोता गया। लोगों के मन में अब उन तीनों लड़की के बारे में इमोशन पैदा होने लगे। लोगों को समझ में आया कि ये, ये जो, ये जो केरल में एक, एक टेरर की, डर की माहौल चल रहा है उन लड़कियों में जो 30, 40, 50 हज़ार की तादाद पे लड़कियों के साथ हुई है, आ, उन, उसके बारे में इन लोगों को समझ में आने लगे। आ, केरल स्टोरी भी कोई Political Agenda नहीं था। केरल स्टोरी एक स्टार्क रियलिटी थी, एक ऐसा सच था जिस सच को दुनिया की सबसे आ, बड़े जो दुनिया के सामने जो थ्रेट है इस्लामिक टेररिज्म, उस टेररिज्म ने केरल को उस दहशत में रख दिया था। हमारी नॉर्मली बहुत ज़्यादा जो कड़वे सच होते हैं ना, उसको एक्सेप्ट करना थोड़ा प्रॉब्लम होता है। तो केरल स्टोरी को भी एक्सेप्टेंस में थोड़ा टाइम लगा। जैसे जैसे दिन बीतते गए, केरल स्टोरी एक आ, जैसे ट्रेड की टर्मिनोलॉजी में बोलते हैं, एक अनप्रेसिडेंटेड ब्लॉकबस्टर बना दिए लोगों ने। अब जब 9 महीने बाद उसकी ओटीटी रिलीज हुई, वो भी one of the biggest OTT release करके माना जाने लगा। शुरुआत स्लो था क्योंकि लोगों के मन में गलत धारणाएँ थी, गलत धारणाएँ बना दिया गया था, लेकिन जैसे जैसे लोग देखने लगे, इतनी प्यार मिला, इतने ज़्यादा ब्लेसिंग्स मिली कि वो सब भूल गए हमें क्या ट्रोल किया गया था, हमें क्या गाली दिया गया था। हम अभी बिल्कुल कॉन्फिडेंट है कि लोगों के दिल को छू गया था। एग्जैक्टली उसी जगह से हमारी Bastar की जर्नी शुरू हुई। Bastar में भी ऐसा ही या उससे भी ज़्यादा कुछ सच को हम उजागर करने जा रहे हैं। इनिशियली जो सच जब होते हैं, सच के दूसरे पीछे जो लोग रहते हैं, जो झूठ की धंधा कर रहे, कर रहे थे आप इतने दिन सच को छुपा के, हम वो लोग एक्सपोज होंगे तो वो लोग थोड़ा सा डरे हुए हैं, लोगों को डराने की कोशिश कर रहे हैं कि ये फिल्म कुछ प्रोपागेंडा होगा, कुछ होगा। लेकिन केरला स्टोरी की तरह हमें पूरे पूरे विश्वास है कि जब ये फिल्म बाहर आएगा और लोग देखेंगे, लोग एक नया सच के साथ रूबरू होंगे जो केरल की सच्चाई से भी काफ़ी बड़ा सच्चाई है।